Hello and welcome friends WPS Office सीखने के सीरीज में मैं सुरज आपका त्वादत करता हूँ और आज की ये वीडियो WPS Office की है और आज के इस वीडियो में खास क्या है आज आपको बताऊंगा देखिए आज के इस वीडियो में खास ये है कि यहाँ पर सिटीज के नाम दिए गए है आपको दिख रहे हैं और इस पर आधारित एक डॉपडाउन मैंने यहाँ क्रिएट किया है तो अब यह डॉपडाउन कुछ इस तरीके से दिख रहा है ठीक है फिर यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर अगर मैं डी टाइप करता हूं तो देखिए डी वाले नाम पहले हाइलाइट हो गया है तो यह कैसे हुआ तो इसमें कोई नई ट्रिक नहीं है काम वही है पुराना ही बस आप जो है आपने साथ केर ना किया हो इस बात के लिए तो देखिए करना क्या है आपको के लिए तो यहां पर कुछ और भी नाम यहां पर चाहे कि मैं time अभी अगर मैं दूबारा से अगर बनाता हूं तो क्या यह आएगा यहां पर शौन कर लें और इसको किया अच्छा अच्छा extra select कर लें 3-4 तो क्या होगा तो यह select कर दिया यहाँ पर ओके किया अब यहाँ पर देखे यह drop down created है आपका ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से अब यहाँ पर अगर मैं यहाँ देखे फिर मैं D press करता हूं तो फिर वही चीज़ की D वाले नाम highlight हो जा रहे हैं लेकि करदिया आप एक नाम है कर दिया तो अभी आप मनी उसमेंग को फर्क पड़ा है जैसे मैंने एड किया तो इसमें भी वह नाम हो या गहां पर लेंक ऋगूब ऑsem मैंब दो करने का एक फाएदा है ठीक है और यह आप ठीडा त्वीdon त्सका इत्का duration तो भी उसको highlight कर रहा है ठीक है लेकिन यह चीज आपको जनरल एक्सल में नहीं मिलेगा मैंने एक्सल का मेरे पास 2021 है लेकिन यह फीचर आपको 2021 में भी नहीं मिलेगा 365 अगर आप यूज करते हो तो वहां आपको यह मिल सकता है तो यह देखते हैं एक बार एक्सल में फीचर available है या नहीं तो यहां पर हाला कि मैंने एक drop down बनाया है नेकिन फिर से एक बार बना के दिखाता हूं आपको कि कैसे बनेगा यहां पर एक blank cell पर चले जाते हैं और यहां से जाएंगे कहा data validation पर यह data validation पर आए इसे बना लेंगे क्या list ठीक है यह list बना लिया ठीक है यह list बन टाइब करता हूं तो यहां पर कुछ भी highlight होता हूँ नजर आ रहा है नीच से आपको नहीं नजर आ रहा है तो आपको यह पता लगा होगा कि WPS office किस तरीके से Excel से ज्यादा बेटर है ठीक है अब 365 की बाप नहीं करना 365 के लिए तो आपको पैसे भी देने पड़ते हैं हर सा करते हैं कानपूर को लकाता है यह highlight हो गया देख रहा है तो यह फाइदा है आपको WPS office यूज़ करने का तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगए तो अब यह भी एक spreadsheet software का नाम है Google sheet जिससे आप परचित हों गई होंगे Google sheet की सबसे खास बात यह है ना कि Google sheet आप यूज सेव रहता है तो कहीं से भी access ले सकते हो आप ठीक है आपके पास system हो ना हो आप अपने email ID से logged in करिए और कहीं से भी access पर आप कर सकते है Google sheet का ठीक है Google sheet मुझे लगता है कि Excel से तो कहीं कहीं बहतर ही है मेरे समझने में तो यही है ठीक है अब जारा देखिए यहाँ पर भी cities के name लिखे हुए है यह देख सकते हैं और यहाँ द्रॉप दनाना हो तो कैसे बनागे तो यहाँ पर अब अ बना के दिखाता हूं आप यहाँ पर मैने और यहां पर जो है हम ड्रॉपडाउन सेलेक करेंगे जो भी हमारा यहां पर सेलेक करेंगे और इस तरीके से सेलेक करेंगे नीचे आएंगे यहां तक यहां तक भी जाएंगे यहां पर पहले मैं ब्लैंक नहीं सेलेक कर रहा हूं और यहां से ओके करता हूं तो अभी देखें यहां पर अगर मैं d-press करता हूँ तो यहां पर भी देवरिया हाइलाइट हो रहा है और डेली हाइलाइट हो रहा है देख सकते हैं ना तो Google Sheet मुझे लगता है कि Excel से ज्यादा बेटर है मुझे लगता है कि Excel से WPS Office भी बेटर है और Google Sheet भी बेटर है ठीक है क्योंकि Google Sheet भी आप प्री में यूज़ कर सकते हैं और Excel को आप प्री में यूज़ नहीं करते ना एक्सल तो आपको खरीदना पड़ता है पर्चेस करना पड़ता है लीगल ही आपक करता हूं कि यहारे लगनम हालाइट हो गया जैसरे भी ठाय कि अवारांसी हालाइट हो गया तो जो ढ़िकर लेक है आपको और सबसे बड़ी बात कि you ऑनलाइशे एकसे वीड्य है और उनलाइन के सकते हुए यह सब फायदे है Google Sheet को यूज़ यह स्प्रेडशीट है और मुझे लगता है कि कई ने कहीं एक्सल से ज्यादा बेटर है तो आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छी लगेगी कि किस तरीके से यह जो सौफ्वेर्स हैं वो फ्री में एविलेबल हैं और एक्सल से ज्यादा बेटर यह वर्क करते हैं परफॉ यह जो सौफ्वेर है इस सौफ्वेर का नाम है ओपन आफिस कैल्यों तैक है कैल्क बोलते हैं इसे क्या मुलते हैं कैल्क और यह भी एक स्प्रेड़ट्सीट है जिसके बारे में पहले भी हमनों भीस्कस कर चुके हैं अब यहां पर जैसे मालीजीए में यहाँ पर एकांट सबस्क्राइब है और क्ट्रेजित कि यहां पर ड्राजील दिए अर्ज है यहांपर तर देते हैं कैनडा कैनडा हो गया यूके कर देते हैं यूके तो देखेंगे कुछ काफ़े नाम हमने टाइप कर लिये हैं अब यहांपर रॉपड़ून बनाना यहां पर कहीं पर बार दाधा क्लिक कर लें और कहां चलेंगे सीदह सीदह पर गरे से ते एंगे साहरे से assistant करना है सब्सक्राइब करेंगे यहां नहीं से ही अब यहां पर क्या वो फीचर एवलेबल है तो यहां पर मेरे खिल से फीचर वो एवलेबल नहीं मिलेगा आपको झेक तो फिर दिक्कत क्या है आप open office यूज कीजिए आप WPS office यूज कीजिए अप google इतने अच्छे चीजे हैं तो उमीद करता हूँ बात समझ में आई होगी और कहीं यह सारे software जो है बहतर performance देते हैं Excel से और paid तो है नहीं फ्री में available है तो मेरे हिसाब के तो इन्हीं को use किया जाना चाहिए आप मुझे comment करके बताइएगा कि यह software कैसे हैं ठीक है चलिए उमीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो आपको पसंद आये तो इसे share किजेगा और साथी साथ चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा जिसका नाम है computer and excel solution थैंक्यू for watching this video